My Mister Unpredictable episode 15 Rishabh की बात को सुनकर राधिका को कुछ समझ नहीं आता, इसलिए वो ऋषभ को एक कंफ्यूजन वाला लुक देते हुए पूछती है, तुम्हारा कहने का क्या मतलब है? राधिका का सवाल सुनकर ऋषभ एक छोटी सी स्माइल करते हुए बस एक बार अपना सर हिला देता है। और जिस पर उसने प्लान लिखा था वो पेपर राधिका से ले लेता है और उसे प्लान दोबारा समझाते हुए कहता है, मैडम देखिए, उस कंपनी ने हमें जो बजट और टाइम दिया था उसे मैंने अच्छी तरह से यूज़ करके बिल्डिंग की क्वालिटी और डिज़ाइन इम्प्रूव किया है और वर्कर्स को ज़्यादा पे करके इस कंस्ट्रक्शन को टाइम से पहले ख़त्म करवाया, जिससे हमारी कंपनी का उस बड़ी कंपनी पर अच्छा इंप्रेशन पड़ा, जिससे आगे ये होगा कि 75 प्रतिशत चांस है कि उस कंपनी के अगले प्रोजेक्ट भी मिलेंगे और साथ इस प्रोजेक्ट को इतने अच्छे से ख़त्म करके पूरी कंस्ट्रक्शन मार्केट में भी अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा और जो हमारे आगे के बिजनेस में भी हेल्पफुल होगा। तो क्या हुआ इस बार हमें कम प्रॉफिट हुआ, पर आप इससे आगे आने वाले बड़े प्रॉफिट को भी तो देखो। और वैसे भी जैसा आपने कहा था कि ऐसा प्लान बताए कि जिससे हमारी कंपनी को बेस्ट फ़ायदा हो, और देखो मेरा प्लान वैसा ही है। बस फ़र्क इतना है कि ये लॉन्ग टर्म बिजनेस के लिए है। और रही बात सिर्फ इस प्रोजेक्ट से होने वाले बेस्ट प्रॉफिट की, तो मैं बताना चाहूँगा कि आप कैसा भी प्लान बनाओ आपसे बेटर कोई ना कोई होगा, पर आप बेस्ट नहीं हो सकते। आप मुझसे पहले के कैंडिडेट्स के ही प्लान चेक कर सकते हैं, सबके ही प्रॉफिट किसी ना किसी से बेहतर होंगे। ऋषभ की बात को सुनकर राधिका के चेहरे पर बहुत बड़ी मुस्कान आ जाती है और रिकॉर्डर बंद करके आगे कहती है, आपका सोचने का तरीका सबसे अलग है, पर आपको क्या लगता है, इस बात से मैं आपको अपने असिस्टेंट के तौर पर चुन लूंगी। जिस पर ऋषभ स्माइल देते हुए कहता है, क्यों नहीं? और वो उठकर एक स्माइल के साथ राधिका की तरफ बढ़ने लगता है। आपको क्या लगता है, क्या राधिका ऋषभ को अपने असिस्टेंट के तौर पर चुनेगी? और ऋषभ को किस बात पर इतना कॉन्फिडेंस है कि वो ही उसका असिस्टेंट बनेगा? आज के एपिसोड में इतना ही। आगे के एपिसोड के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपने हमारे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो वो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं।